नमस्कार दोस्तों मैं प्रवीन कुमार आप सभी का स्वागत करता हूँ रोजगार अफसर में जहां हम लेकर के आते हैं आपके लिए प्रति दिन रोजगार से जोड़े सभी अफसरों की पूरी जनकारी दोस्तों फाइनली वो नोटिफिकेशन आ गई है जिसका काफी दिनों से सभी केंडिडेट्स वेट कर रहे थे जियां दोस्तों IBPS के तरफ से बैंक P.O. के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है 4,306 vacancies के लिए notification जारी किया गया है जो की अच्छी खासी बड़ी notification है यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों कि सभी graduate candidates जो इसका wait कर रहे थे वो इसके लिए आवेदन जो करेंगे वो एक बार पूरी official notification को जरूर ध्याम से पढ़ लें उसी के बाद आवेदन करें काफी लंबी चौड़ी वो notification है दोस्तों हमने पूरी के पूरी notification को एक single page में समराइस्ट कर दिया है आपको लोगों के कम से कम वक्त में पूरी के पूरी notification को जल्दी से जल्दी समझ लेने के लिए हमने ये single page में पूरी notification की समरी बना ली है हाला कि हम इस पूरी समरी को clear करने के बाद हम वापस official notification पर जाएंगे और वहाँ पर इसको cross verify भी करेंगे और साथ में और भी कुछ जो नए points हैं उनको भी वहाँ पर हम discuss करेंगे सबसे पहले मैं आपको बता जाना चाहते हूं अगर आप official notification को download करना चाहते हैं तो उसका link हमारे description box में सबसे उपर दिया हुआ है वहाँ पर जाकर करके आप official notification को download कर सकते हैं और मैं suggest करूंगा कि एक बार आप पूरी notification को जरूर ध्यान से पढ़ें आवेदन करने से पहले और्गनाइजेशन की बात की जाए तो Institute of Banking Personal Selection यानि की IBPS की तरफ से ये notification जारी किया गया है probationary officer यानि की bank PO के लिए काफी वक्त से सभी candidates जो भी graduate candidates से इसका wait कर रहे थे इंटे लेवल की जौब है दोस्तों देश के आप किसी भी हिस्से में इसके लिए आवेदन कर सकते हैं और किसी भी हिस्से में इसकी recruitment की जा सकती है 4306 यानि की 4336 vacancies के लिए notification जारी किया गया है जो की काफी अच्छी खासी number of vacancies हैं लेकिन यहाँ पर मैं बता दोस्तों कि यह जो number of vacancies हैं यह बेशक ठीक ठाक figure आपको नज़र आ रही है बट जो number of applications होती हैं अगर हर साल के track record को अठा करके देखा जाए तो इसमें competition level काफी जबरदस्त होता है काफी high competition और काफी high merit जाती है तो इसी लिए इसकी तैयारी आप इस figure से बिल्कुल decide ना करें अपनी competition को crack करने के लिए अपनी तैयारी को एकदम जबरदस्त रखें educational qualification की बात की जाए तो सभी graduate candidates इसके लिए आविदन कर सकते हैं बीच से 30 साल age limit रखी गई है दोस्तों और यह जो age limit में आपको बता रहा हूँ यह general candidates के लिए दी गई age limit है SCST, OBC और PWD candidates के लिए age में पूरी standard central government के अनुसार जो relaxation नरधारित की गई है वो यहाँ पर भी लागू होती है अगर तारीकों की बात की जाए तो 2 August 1989 से लेकर के 1 August 1999 के बीच में अगर आपकी date of birth है तो आप इसके लिए आविदन कर सकते हैं और यह जो दोनो dates हैं यह भी इसमें included है यानि कि अगर आपका date of birth 2 August 1989 है तो आप इसके लिए आविदन कर सकते हैं selection process की बात करें तो दोस्तो यह कुल मिलाकर के तीन चरणों में recruitment की जाती है हर साल और इसमें exam के ही दो session होते हैं पहला session जो होता है वो prelim exam का होता है और जो candidates उस prelim exam को clear करते हैं उसी के बाद उनको main exam के लिए call किया जाता है intimate किया जाता है message किया जाता है और उसके बाद दोनों ही exams को clear कर लेने के बाद जो candidates होते हैं उनको interview के लिए call किया जाता है salary की बात करें तो दोस्तों बड़ी ही जबरदस salary है 23,700 रुपे का basic pay रखा गया basic pay को समझ लीजे दोस्तों यह salary in hand नहीं होती है यह basic pay पे जो होती है यह बिलकुल एकदम exact amount है जो कि जिसके उपर आपकी salary बनती है इसमें CCA, TA, DA, HR, A पहुत सारी चीजे हैं जो जोड़ती है अगर हम सभी चीजों को central government के नियम के अनुसार बनाएं और उनको जोड़ें तो 23,700 रुपे का जो basic पे है यह salary बन जाएगी 49,800 रुपे है gross salary है यह, salary in hand है यह, जो salary आपको मिलेगी हलाकि इसमें कुछ 1-2% का variation आ सकता है current government की policies जब यह recruitment हो रही होगी, जब joining मिल रही होगी उसक जो होगी, उसक के हिसाब से थोड़ा बहुत 1% का variation आ सकता है job nature की बात करें तो दोस्तो permanent यह job है सबसे अच्छी बात जो इस job की है वो यही है कि यह permanent job है आजकल देखने में आता है कि काफी सारी temporary या contact basis की jobs आजकल मार्केट में बहुत आ रही है और यह ट्रेंट सा बन गया है, ट्रेंट सा चल निकला है कि जो companies की तरफ से notification आती है वो permanent job की बजाए contact basis या fixed term basis जो होती है यह काफी ज़्यादा vacancies आजकल आ रही है मगर यह बिलकुल भी ऐसी कुछ vacancy नहीं है यह permanent एकदम आपका career जो है वो एकदम set है तो बिलकुल भी tension लेने की ज़रूरत नहीं है एकदम से बस तैयारी कीज़े इसके लिए 7 अगस्ट 2019 से portal खुल जाएगा online portal और आप इसके लिए आविदन कर सकेंगे और 28 अगस्ट 2019 तक आप इसके लिए आविदन कर सकते हैं कि कुल मिलाकर के कुल 21 दिनों के लिए ये portal खोला जाएगा और इन्हीं 21 दिनों के बीदर आपको इसके लिए आविदन कर देना है अब देखिए यहां पर एक ध्यान देने वाली बात यह है दोस्तों कि 4336 वेकेंसीज हैं और लगबग लगबग लाखों स्टूडेंट्स हैं जो इसके लिए आविदन करेंगे और 21 दिनों का या 20 दिनों का ये कुल मिलाकर के कुछ वक्त है तो मैं आपको सुझेस्ट करूंगा दोस्तों की जितना जल्दी हो सके आप इसके लिए आविदन करें बजाए लास्ट करने के जैसे ही इसके लिए पोर्टल खुलता है आप इसके लिए आविदन कर दें अप्लिकेशन फीस या आविदन शुल्क की बात करें तो दोस्तों जन्रल और ओवी सी केंडिडेट्स के लिए 600 रुपे का आविदन शुल्क रखा गया है इसके अलावा बाकी सभी कैटे अफिशल वेबसाइट www.ibps.in के मार्दियम से तो आईए दोस्तों यह कुछ में पॉइंट से जो हमने आपके साथ डिसकुस किये अब हम चलते हैं ऑफिशल नोटिफिकेशन पर और देख लेते हैं इसके अलावा और भी कुन-कुन से में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो नोटिफिकेशन के अंदर दिये गए हैं तकि दोस्तों यह है वो ऑफिशल नोटिफिकेशन जिसको ऑफिशल वेबसाइट पर जारी किया गया है अभी से बस कुछ एक-दो दिन पहले ही ऑफिशल वेबसाइट पर इसको जारी किया गया है अगर हम पार्टिसिपेटिं organizations की बात करें या जो जो banks में इसके लिए recruitment हो रही है तो अलाबान बैंक, आंद्रा बैंक, बैंक ऑफ बड़ोदा, बैंक ऑफ इंडिया, बैंक ऑफ महाराष्ट बहुत सारे banks हैं दोस्तों, Oriental Bank, United Bank of India, बहुत सारे banks हैं जिसके अंदर ये recruitment, एक combined recruitment है इन सभी banks के लिए, हाला कि एक tentative schedule भी दिया किया है, जो की पूरा का पूरा लेका जोखा जो है, जिस date के अनुसार चलना है, वो एक tentative date ज़रूर दे दी गई हैं, ये fixed dates नहीं है, tentative है, change हो सकती है, time आने पर, मगर आप regular visit ज़रूर करते हैं, official website पर, अगर किसी प्रकार का कोई change किया जाता है, तो official notification ज़रूर जाई किया जाएगा, official website के माध्यम से, यहाँ पर मैं एक बात आपको बहुत ध्यान से बता देना चाहता हूं, official website को ही सिर्फ आपने follow करना है, इसके अलावा और किसी platform पर दी गई, किसी information को, जो कि official notification नहीं है, आपको नहीं मानना है, क्योंकि आज कल काफी सारी fake information बहुत सारी platform पर आपको मिलेंगी, और without any official notification आप किसी भी information पर यकीन ना करें, तो online registration की जो date है, वो 7 अगस्त 2019 से 28 अगस्त 2019 ऑनलाइन अप्लाई करने की date है, payment करने की जो date है, वो है 7 अगस्त से 28 अगस्त, call letters जो होंगे pre-exam के लिए, और pre-training के लिए, sorry, अभी मैं pre-training के बारे में भी आपको बताऊंगा, इसमें आगे जाकर के notification में, वो September 2019 में कभी दिये जाएंगे, और pre-exam training जो start होगी, वो 23 September 2019 से start होगी, और 28 September 2019 तक चलेगी, यहांगी 23 September से, 28 September तो कुल मिलाकर के जो दिन हो जाएंगे, वो पाँच दिनों के लिए, ये जो classes हैं, वो conduct की जाएंगी, nearest आप banks में जाकर के, उसकी पूरी list दी हुई है, आप उसमें जा सकते हैं, free of cost है बलकुल, call letters, online examination के लिए, pre-exam के लिए, October 2019 में जारी किये जाएंगे, तो इसी परकार से सारी dates का यहांपर information दी गई हैं दोस्तों, eligibility criteria की बात की जाएं, तो सिर्फ अगर आप graduate हैं, और Indian citizen हैं, तो आप इसके लिए अबिदन कर सकते हैं, age जो calculate की जा रही है, वो एक अगस्त 2019 से calculate की जा रही है, minimum 20 साल, maximum 30 साल age limit रखे गई है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, दो अगस्त 1989 से लेकर के, एक अगस्त 1999 के बीच में, अगर आपकी date of birth है, तो आप इसके लिए आविदन कर सकते हैं, schedule cast, schedule tribes के लिए 5 साल, OBC के लिए, non-crimal year के लिए 3 साल, और जो भी PWD candidates है, शारेरी कुरूप से दिव्यांग जन, उनके लिए 10 साल की age में relaxation दी गई है, एक बड़ी important information यहाँ पर दी गई है दोस्तों, जिसका आपको सभी को ध्यान रखना है, कि अगर आपका जो result है, वो declare हो जाता है, जो final year के candidates है, specially मैं उनके लिए बता रहा हूँ, अगर आपका result declare हो जाता है, 28 अगस्ट 2019 से पहले पहले, तो आप इसके लिए आविदन कर सकते हैं, और इसके बाद जिनका भी result declare होता है, as per the official notification वो उसके लिए आविदन नहीं कर सकते हैं, अच्छा, अब बात आजाती है, जो important बात है, जो मैं भी आपको बता रहा था, pre examination training जो है, वो बहुत सारे centers पर conduct की जाएगी, आपके भी nearest, कोई ना कोई center जरूर होगा, बहुत लंबी चौड़ी list हैं आपर, अगरतला, आगरा, एहमदाबाद, इलाबाद, अमरिस्तर, इस परकार से बहुत सारी list दी गई है, बहुत सारे शेहर हैं उसमें, तो कोई ना कोई, आपके घर के आसपास का भी शहर जरूर होगा, आपके शहर में भी किसी ना किसी बैंक की ब्रांच में, ये training जरूर conduct कराई जाएगी, और जो भी इसके लिए opt करना चाहते हैं, इस training को, वो अपने application form के अंदर, एक जगे पर आपसे पूछा जाएगा, कि क्या आप pre examination training opt करना चाहते हैं, बिल्कुल free of cost हैं दोस्तों, तो आप उस पर click कर सकते हैं, और उस training को ले सकते हैं, हाला कि उस training को करने से, यहाँ पर mention किया गया है notification में, कि कोई guarantee नहीं है, कि ये selection होगी, ये सिर्फ और एक और important चीज मैं आपर बता रहा हूं, कि जो nodal banks हैं इस organizations के उनी में ये training conduct की जाएगी, और schedule cast, schedule tribes, और minorities जो communities हैं, उनके लिए ये training है, general candidates और OBC candidates इसके लिए eligible नहीं हैं, ये चीज नोटिफिकेशन के अंदर mention की गई है, अब इसके बाद आ जाते हैं, दोस्तों, online examination का जो structure है, वो भी notification के अंदर mention किया गया है, जो prelim exam होगा, वो कुल मिलाकर करके 100 questions होंगे, सभी questions एक marks के होंगे, और 100 marks का इस तरीके से आपका paper बन जाता है, basically 3 sections होंगे paper के अंदर, English language 30 questions 30 marks के 20 minute का वक्त इसके लिए आपको दिया जाएगा, quantitative aptitude 35 questions 35 marks के 20 minute का वक्त दिया जाएगा, reasoning ability 35 questions 35 marks के 20 minute का वक्त दिया जाएगा, यहाँ पर जो competition बढ़ता है ने दोस्तों, यह मैं आपको बता दिना चाहता हूं, कि quantitative aptitude और reasoning इसकी बड़ी जबरदस्त competition level है, इसमें बहुत ज़्यदा हाई है, और यहाँ पर काफी सारे candidates एक दूसरे को compete करते हैं, तो अगर आप इन सबसे आगे निकालना चाहते हैं, यह मैं personal मेरा यहाँ पर एक opinion है, कि सभी लोगों का quantitative और reasoning बहुत अच्छा रहता है, लेकिन जो tough चीज़ आजाती है, वो आजाती है English language की, synonyms, antonyms और बहुत सारी कुछ technical English के questions होते हैं, उसकी आप अगर special अच्छी तयारी कर लेते हैं, तो उससे आप एक edge ले सकते हैं, बाकी सभी candidates से, यह मेरा एक personal opinion है, हला कि आप जो कई सालों से तयारी कर रहे हैं, उनको जाहिट सी बात है, इसके बारे में पता होगा, कुछ main exam का भी detail यहाँ पर दिया गया है, reasoning and computer aptitude के 45 questions होंगे, और वो start marks के होंगे, English और Hindi, दोनों ही languages में वो दिया जाएगा, एक घंटे का वक्त दिया जाएगा इसके लिए आपको, General Economy Banking Awareness के 40 questions होंगे, 40 marks के, और इसके लिए आपको 35 minutes दिये जाएगे, इसके लाब English language के 35 questions होंगे, 40 marks के, और 40 minutes के लिए दिये जाएगे, Data Analysis के 35 questions होंगे, start marks के, और 45 minutes आपको इसके लिए दिये जाएगे, तो टोटल जो number of questions हो जाते हैं, वो हो जाते हैं, 155, 200 marks का paper बनता है, और 3 गंटे का आपके पास वक्त होता है, इसके अलाबा एक return exam और अलक्से भी होता है, English language का, जिसमें letter writing और essay writing का questions आते हैं, इसमें दो questions होंगे, large number of questions, और maximum marks जो इसमें होते हैं, वो 25 होते हैं, 25, और इसके लिए आपको 30 मिनट का वक्त दिया जाएगा, अगर आपको वीडियो पसंद आयो दोस्तों को प्लीज इसको like जरूर कीज़ेगा, उससे हमें motivation मिलता है आगे और भी अच्छा काम करने के लिए, तो दोस्तों इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मेरी तरफ से आप सभी को इस वेकेंसी के लिए best of luck, दोस्तों गर आप भी पाना चाहते हैं सबसी जल्दी updates किसी भी latest सरकारी नौकरी के लिए, तो आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर सकते हैं क्योंकि हम लेकर के आते हैं लेटेस सरकारी नौकरी से जुड़ी खबरे हैं सबसे पहले